हेलो फ्रेंड्स, क्या हाल है जी आप सभी के? सब ठीक ठाक है, सब कुशल मंगल, सब बढ़िया। आ, दोस्तों, हम लोग अपनी प्रिपरेशंस कर रहे हैं फॉर नवंबर 2022 एग्जामिनेशंस, और कुछ स्टूडेंट्स मेरे पास अभी ऐसी भी पढ़ाई कर रहे हैं जो मई 23 की प्रिपरेशंस कर रहे हैं। आप सभी स्टूडेंट्स के लिए एक बहुत बहुत बड़ी खबर है, और वो ये है कि हम लोगों ने अनअकैडमी पे एक इवैल्यूएटेड test series स्टार्ट करी है। बिल्कुल आपने ठीक सुना है, इवैल्यूएटेड है। इवैल्यूएटेड से हमारा मतलब ये है कि आप उस टेस्ट को सॉल्व करेंगे, उसके जो पेपर्स हैं, जो सॉल्यूशंस हैं, जो आपने अपने हाथ से लिखे हैं, उनको स्कैन करके आप मोबाइल एप्लीकेशन के ऊपर अपलोड करेंगे, जिसको फिर हम फैकल्टी मेंबर्स चेक करके मार्क्स अलॉट करके आप लोगों को वापस कर देंगे। आपको बताएंगे कि आपने कहाँ कहाँ पे क्या-क्या गलतियां करी हैं, अगर कोई गलती हुई है तो। <clears throat> इससे आपकी जो प्रिपरेशन है उसमें बहुत ज़्यादा हेल्प आपको मिलेगी। आप लोगों को एक कंफर्ट जोन आएगा, आप लोगों का एक एलिमेंट ऑफ सरप्राइज जो है वो एलिमिनेट होगा, और ये बहुत बहुत बेनिफिशियल होगा उन सभी स्टूडेंट्स के लिए जिनका एग्जाम है नवंबर 22 या फिर मई 23। इवैल्यूएटेड test series के बारे में जो भी बातें मैंने बताई हैं अभी, वो सब यहाँ पे लिखी भी हुई हैं। तीन test series हम लोग कर रहे हैं, पहला 30 मार्क्स का, दूसरा 60 मार्क्स का, and then it will be for 100 marks. और इसके अंदर जो क्वेश्चंस का लेवल है वो एग्जैक्टली वही है जो आपके मेन एग्जामिनेशन में आने वाला है इन नवंबर और इन मई 2023। तो आप इस test series को बिल्कुल भी मिस मत कीजिए। Test series का शेड्यूल क्या रहेगा, मैंने ये शेड्यूल आपके साथ एक बार पहले भी डिस्कस किया है, मैं एक बार फिर से आज डिस्कस कर रहा हूं। <clears throat> आज ट्वेंटियथ मई, आज ट्वेंटियथ मई है और ट्वेंटियथ मई से ये test series स्टार्ट हो चुकी है। अकाउंट्स का टेस्ट आज हो चुका है, कल ट्वेंटी फर्स्ट को लॉ का है, ट्वेंटी सेकेंड को कॉस्टिंग का है, ट्वेंटी थर्ड को, आ, टैक्सेशन का है। और ये आप अगर आप ध्यान से देखें तो मई में भी हम लोग सेम डेट्स पर टेस्ट ले रहे हैं, जून में भी उन्हीं डेट्स के ऊपर हम लोग टेस्ट ले रहे हैं। तो आप अपनी प्रिपरेशंस को अच्छे से बढ़ा सकते हैं आगे। This is the first test series जहां पे हम लोग 30 मार्क्स का पेपर आपके साथ, अ, डिस्कस कर रहे हैं। और साथ साथ में इस बात का ध्यान रखिएगा, जैसे मैंने अभी आपको कहा था कि एग्जामिनेशन पैटर्न बिल्कुल वही रहेगा जैसा आपके मेन एग्जाम्स के अंदर आता है, तो आप इसे बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा। लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, आप इन टेस्ट को कैसे अटेम्प्ट कर सकते हैं, लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। I wish you best of luck and happy learning to all of you. Enjoy yourself, bye bye and take care, bye.